नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, सावन का पावन महीना हिंदू धर्म का सबसे पवित्र और भगवान भोले का सबसे प्रिय महीना होता है। दोस्तों, सावन महीने की शुरुआत 14 जुलाई से हो चुकी है। वास्तुशास्त्र के अनुसार यदि आप सावन के महीने में अपने घर पर इन पौधों को लगाते हैं तो आपके घर में हमेशा तरक्की होती है। इतना ही नहीं, इन पौधों को सावन के महीने में लगाने से घर में कभी पारिवारिक विवाद या आर्थिक तंगी जैसे हालात नहीं बनते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं आज के वीडियो में कौन से वे हैं पौधे जिसको सावन के महीने में लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। चलिए अब शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, नंबर एक, शमी का पौधा। वास्तुशास्त्र के अनुसार सावन के महीने में घर पर शमी का पौधा लगाना बहुत ही शुभ होता है। मान्यता है कि इस पौधे को जो लोग सावन के महीने में लगाते हैं, उनके घर में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होती है। इतना ही नहीं, शमी के पौधे की नियमित पूजा करने से घर की सारी दिक्कतें दूर हो जाती हैं। दोस्तों, नंबर दो है मनी प्लांट का पौधा। वास्तुशास्त्र के अनुसार सावन के महीने में मनी प्लांट का पौधा लगाने से घर में लक्ष्मी का वास होता है और घर में कभी आर्थिक तंगी नहीं होती है। ऐसी मान्यता है कि मनी प्लांट जितनी तेजी से बढ़ता है, उतनी ही तेजी से घर की तरक्की होती है। सावन के महीने में इस पौधे को घर में लगाने से ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, नंबर तीन है तुलसी का पौधा। वास्तुशास्त्र के अनुसार यदि आप सावन के महीने में तुलसी का पौधा लगाते हैं तो आपके घर में सुख समृद्धि में वृद्धि होगी। तुलसी का पौधा जितना ही हरा भरा रहेगा, उतना ही आपके घर में तरक्की होगी। तुलसी के पौधे को घर के ईशान कोण में लगाना शुभ होता है। और दोस्तों, नंबर चार है दूब का पौधा। वास्तु की माने तो सावन के महीने में दरवाजे पर दूब का पौधा लगाने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। ऐसी मान्यता है कि इस पौधे की पत्तियाँ जितनी हरी भरी होती हैं, घर में उतनी ही ज़्यादा खुशहाली होती है। दूब का पौधा घर के पूरब या उत्तर दिशा में होना चाहिए।
और दोस्तों, नंबर पाँच और लास्ट पॉइंट है धतूरे का पौधा। वास्तुशास्त्र की माने तो धतूरे में शिव जी का वास होता है और शिव जी का सबसे प्रिय महीना सावन होता है। इसलिए सावन के महीने में धतूरे का पौधा लगाने से शिव जी प्रसन्न होते हैं। जो व्यक्ति सावन के महीने में धतूरे का पौधा लगाता है, उस पर शिव जी की विशेष कृपा बरसने लगती है। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो, जिसमें हमने आपको वास्तुशास्त्र के बहुत ही अनोखे और अद्भुत ज्ञान के बारे में जानकारी दी। मिलता हूँ अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस। जय हिंद।